सरवे तो बहुत जगे फेल होगा, जितने अबते लेक्सन हुए अधिकता सरवे फेल है, सरवे की बात ना करें, आज महल दूसरा है, आज हर आदमी राम में हो गया, इसलिए बावना पे बहख कर, राये देख बुद्धा कुछ नहीं है, कोई विकास की बात नहीं है, कुछ बिजेपी की सीट कुछ कम जरूर दिखाई दे रही है, क्योंकि विपक्ष के सभी जो अन्य दल है, वो सब साथ मिलकर इस बार चुनाव मैदान में आ रहे हैं, तो जो लग रहा है, वो टेक प्रसेंटेज बिजेपी का थुड़ा कम होने की इस बार आशना है, तो जो लग जितने से कोई रोक ने सकता, विकास की आंधी चल रही है, यह आगरा है, और आगरा की यह सड़क सीधे ताज महल पूर्वी गेट पर जाती है, लाखों परिटक डेली ताज महल देखने के लिए आता है, जो इसी सड़क से जाता है, हवा बहुत तेज है, और इन हवाओं क बीच में ही 2024 के लोख सबा चुनाओं को लेकर भी चर्चा, परिचर्चा, बहस, मुहाब से बहुत तेज है, आज तक ने सर्वे कराया, और सर्वे के अंदर भाजपा को बहरी बढ़त जो है देख रही है, वर्तमान में जमीन पे सारी चीजें चल रही है, और क्या चल रहा है, इस बात की जानकारी के लिए यहाँ पर बात करते हैं, कि आखिरकार क्या इस्टिती राजनेतिक रूप से उत्तर परदेश के अंदर है, आपका क्या नाम है, अश्वक चौबे, क्या करते हैं आप, जी मैं एडवोकेट हूँ, अच्छा, ये बदाएए, जो लोख सबा का चुनाब अब होगा 2024 में, उसमें आपको क्या लग रहा है, और जो एक सर्वे किया है आज तक ने, उस सर्वे के अंदर आया है कि 71 सीटे भाजपा को मिल रही है, 72, और 7 सीटे समाजवादी पार्टी को, और 1 सीट मिल रही है कांग्रेस को, बसपा को सीट नहीं मिल पा र कि स्री राम की प्रान प्रतिष्टा हो चुकी है, और वो हमारे हम सब के अराद हैं, ऐसे महौल में जब से प्रान प्रतिष्टा का महौल बना, के पश्चात महौल बना, उसमें आप जो साथ दे रहे हैं, किसी को एक दे रहे हैं, अब वो ऐसी बात है ही नहीं, अब तो मु मिलेंगी किसी दूसरे को देने के लिए आप तैयार ने देखिए तैयार की बात नहीं है यहां उत्तर परदेश का जितना भी जन्मानस है वहाँ पूरा राम में हो चुका है और अभी में हाल में मैं भी अजुद्ध्या होके आया तो मैंने मार्ग में जितना माहौल देखा उस माहौल से तो मुझे और मेरा बैक्तिकत मानना है कि पूरा उत्तर परदेश भाजपा मैं है आपका क्या नाम है रामन गपूर क्या करते हैं मैं डीलर हूं बजाज का अच्छा तो आपको क्या लग रहा है का भारती जन्ता पार्टी और आई एंडी आई ए और बहुजन समाज पार्टी इनकी उत्तर परदेश के लोगसवा चुनाओं में अब की बार सीटों को ले के क्या इस्तिती रहे हैं मेरे क्या है नाइटी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट जो है वह बाज़ापर के कफिशन में जानी है दोनों बात हैं एक तो मोदी जी का करश्मा ही ह और योगी जी ने जो काम किया है और जो सापना हुई अभी राम मंदिर की मैं समझता हूं पुरा उत्तर प्रदेश लालाहित है वहां की काम करने के लिए ताकि दुबारा से योगी जी बापस आएं और इस प्रदेश को जैसे आगे बढ़ रहा है उस तरीके से बढ़ाने आप यह योगी आदितनात की बात कर रहें लेकिन दोजार चौविस का चुनाओ जो है वह नरेन मोदी के उसमें है उसके उसके संबंद में बात हो यह लोग यह विदान सभाका तो नहीं लोग सभाका है तो नेचुली यहां से जितने भी जादा आएंगे बिकास देव डि सब्सक्राइब जाएंगे अपने रूप के उपर तो आ सकता है हुझन समाच पार्सी का कांग्रेस की राइबरेली जो सीट है और अमेठी जो थोड़े बोटों से वहारे थे कांग्रेसी वह भी आपकी नजर में जो है इस अपकी बार नहीं आ रही है नहीं मैं समस्ता हूं तो यह सर्वे से कहीं ऊपर की बाते हो रही है और इन बातों के बीच में यहां पर कुछ 25 भी लगी हुई है और बाचीत के बीच में चुनावी जानकारियां लेते हैं आपका क्या नाम है यह बताइए उत्तर प्रदेश में अब की बार जो सीटे आ रही है तो वो हम लोगों ने एक सर्वे करा आया था आज तक ने उस सर्वे के अंदर 72 सीट बीजेपी की आ रही है साथ समाजवाद पार्टी और एक कांग्रेस बस्पा को एक भी सीट नहीं मिल लाए आपका क्या मानना है सर्वे तो बहुत जगे फेल हो गए जितने अप्ते लेक्सन हुए अधिकता सर्वे फेल है सर्वे की बात ना करें आज महल दूसरा है हाज हर आदमी राम में हो गया इसलिए बावना और mend करेंज हो बह patron मोटनैंगे अवससे ंचीत जाधा यह आएंगी बेशीव कितनी मिल के जाधा आएंगा फोकितनी मिल सकती ही बैत जो रहेगा करेंगे आपका क्या नाम है मेरा नम प्रेश आप कंदे आप यहां पर भी हाजिर है अच्छा यह बदाईए अपकी बार उत्तर प्रदेश के अंदर जो राजनेतिक दल है आपको क्या लग रहा है कौन सा राजनेतिक दल कितनी सीटें जीतेगा और आज तक का जो सर्वे हुआ है तो आपको क्या देख रहा है कि जो सर्वे है सर्वे कैई बार फेल भी हुए है लेकिन सर्वे में आठ दस परसेंट का उपर नीचे जरूर देखने को मिलता हर बार हर चुनाव में इस बार लोग सब चुनाव की बात करें तो बीजेपी की सीट कुछ कम जरूर दिखाई दे रही क्योंकि विपक्ष के स सब्सक्राइब करें तो जो लग रहा है वोटिंग प्रसेंटेज बीजेपी का थोड़ा कम होने की इस बार आश्री आप विपक्ष कहां आ रहा है सपा बसपा सब अलगा लगेंगी में तो यही डल है उतरपरदेश के लेकिन यह छेत्रिये पार्टियां है इस तरीके से व यूपी की बात अलग है लेकिन अन्य राज्यों में बीजेपी को भी फायट देखने को मिलेगी अन्य दलों से इस यूपी की बात करें तो यहां पर समाजवादी पार्टियां भी मजबूती से चुनाव लड़ने को तियार है और बसपा भी अकेले चुनाव मैदान में है तो इससे जरूर बीजेपी को कुछ फायदा जरूर मिल सकता है इन छेतरी पार्टियों के अलग चुनाव लड़ने से आपका क्या नाम है मेरा नाम दीपक दान है क्या करते हैं मैं रुकाइड असोसेशन उत्तर प्रदेश की उसका देख यह बदाईए अपकी बाहर आपको उत्तर प्रदेश में दो हजार चौविस के अंदर लोग समा चुनाव होंगे उसके अंदर आपको क्या देख रहा है कि जो सीटे और उसके बाद बात करें तो बाकी की 75 की 75 सीटे भारती जंदा पार्टी को जीतने से कोई रोक नहीं सकता विकास की आंदी चल रही है जिस तरह से परेटर को देखिए जिस तरह से लॉइन ओर्डर को देखिए जिस तरह से आप इंफ्रस्ट्रक्चर को देखिए जिस तरह से विकास की बात हो रही है हर आदमी किसी भी धर्म का हो किसी भी जाती का हो बिलकुल बेखाफ जी रहा है इस से पहले ऐसा बारती जंदा पार्टी की सरकार भरपूर आए और पूरे दम से आए और विकास को ऐसे ही आगे लेके जाए आपका क्या नाम शेवांका शर्मा क्या करते हैं मेरा गेस्ट हाउस है यह जो अपकी बार दोजार चौविस में लोग सबाव होने जा रहे हैं इसमें आपको क्या लग रहा कितनी सीट है किस के हिस्षे में आ सकती है यूपी के अंदर अगर देखा जा तो यूपी के अंदर तो 70 प्लस बीजएपी का 70 ब्लस रहेगा और अगर पूरे देश का देखा जाए तो जेबल पर 350 अ यह मेरा अपना अप्र अंच हम आलने जी यूँ उत्तर परद वो तो सभी चली गई नहीं ऐसा नहीं है कि कुछ और घटक दल भी है जो ले करके आएंगे अब बाकी दलों की स्थितिस परत नहीं है कि कौन किसके साथ जा रहा बसपा या रालोद वगेरा ये अपनी सीट लेके आएंगे मैं सैविंटी प्लस का मतलब सैविंटी प्लस आपका क्या नाम है मेरे नाम शिम्सुद्दीन खान है यह बताईए उत्तर परदेश में आपकी बार आपको क्या लग रहा है किसके हिस्से में कितनी सीटे आ जो दिखता है आज जो पोई यूथ की वह यूथ की और रहे हैं उसोस्तर बशम को नहीं चानता है वो यूथ आज देख रहा है आपना भविश्द देख रहा है उस भविश्च को देखते हुए उन डिसाइड करें ऑगे कहां जाना है तो आज की जो पॉजिशन है उसमें बीजेपी बर्चस में आएगी इसमें कोड़ हो रहा है नहीं अगर आप इंटरनेशन लिए देखें तो इस देश की जो जो आइडेंटीडी है वो बहुत भाई हो गई है लोकल कुछ प्रॉब्लम्स है वह आपस में बैठ कर डिसाइड क की जा सकती है कुछ हर जगा बुरे लोग होते हैं कुछ लोग अच्छे हैं कुछ जादा बुरे हैं जो ये रैक्शन डालते है इंदू मुस्लिम तीस और तो मेरा मतलब यह है के बीजैपीी ही जीते गी राजामल सपा का सपागा यह दलदल मनी एंडा इस दलदल को बहुत शहर पहले है अपने लोग पहले हैं तो हम उसको देखेंगे या हम यह देखें कि सब जाद ब्रादी में बढ़ता कि यह दब कौन है और जाड कौन है ठाकर कौन है तो बिंगे मुस्लिम हम चाहता है कि यूनिफिकेशन होना चाहिए पुब्लिक में और उस एत्वार से बीज इसलिए फाइफ प्लस आएंगी पीजेपी की लेकिन फुल मैजर्टी में जो सोच रहे हैं वो अभी ऐसा लगता रही है क्योंकि साथ-साथ दूसी जो पार्टियां हैं वो भी अफर्स कर रही है लेकिन इस पूरे उसमें देखा जाए तो सब बसपा का कहीं कोच चीज नजर आ रही है और उसी के बीच में सारी बाते कहीं जा रही हैं इस बात से किसी को ना इत्तफाकी नहीं है कि बीजेपी की बड़त रहेगी बाकी थोड़ा आगे थोड़ा पीछे सबके विचार हैं रिजल्ट बाद में पता लगेगा एक कयास जो चल रहा है आम मतदाता क के बीच में वो कहीं ना कहीं उसका गहरा जोकाव भारती जनता पार्टी की तरफ है हाला कि सपा और कांग्रेस को भी वोट सहित माना जा रहा है कोई ऐसा नहीं कि बहुत नुक्सान में देखा जा रहा है अर्बिन सर्मा आगरा यूपी तक